डियर लर्नर्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर सरिता सोनी। हमारे आज के सेशन में सीनियर सेकेंडरी के पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट के विषय में बात करेंगे। हम राज्य और उसके तत्व के बारे में बात कर रहे थे। हमने जाना कि जो राज्य का अस्तित्व है वो एक अच्छे जीवन के लिए है, मतलब उसके अंतर्गत जो नागरिक रह रहे हैं उनके जीवन को सरल और सुव्यवस्थित बनाने के लिए राज्य का निर्माण हुआ। ये एक ज़रूरी संस्था है। अब हम राज्य के तत्व के बारे में बात करेंगे, जो है जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। हमने जाना था कि जो राज्य है इसमें जो जनसंख्या से रिलेटेड पॉइंट है, इसमें प्लेटो और अरस्तु के दो यूनानी आदर्श राज शहर थे, एथेंस और स्पार्टा, जिसके लिए प्लेटो ने कहा कि जो वहाँ की जनसंख्या है वो 5040 होनी चाहिए, जबकि अरस्तु ने कहा था कि जो राज्य है वो ना इतना बड़ा हो और ना इतना छोटा हो, उसका आकार बल्कि ऐसा हो जिसको सही तरीके से, व्यवस्थित तरीके से उसकी देखभाल की जा सके, वो खुद का संचालन कर सके। जबकि रूसो ने कहा कि जो राज्य है इसकी जो जनसंख्या है वो दस हज़ार। ये पुराने कॉन्सेप्ट है। प्रेजेंट सिनेरियो में हम कह सकते हैं कि किसी भी राष्ट्र या राज्य की जो जनसंख्या है उस पर कोई हम लिमिटेशन नहीं लगा सकते, वो आज के समय में सभी जगह पे अलग-अलग है। दूसरा जो तत्व था वो भूभाग, मतलब टेरिटरी। राज्य बिना भूभाग या ज़मीन के नहीं हो सकता। इसके लिए एक निश्चित भूमि का होना ज़रूरी है ताकि वो ये निर्धारित कर सके कि किस राज्य की सीमा कहाँ तक है। इसके अलावा जो राज्य का जो भूभाग है, जो टेरिटरी है, वो छोटी या बड़ी हो सकती है, इसके लिए कोई निर्धारित सीमा क्षेत्र नहीं है। राज्य का जो तीसरा महत्वपूर्ण तत्व है वो है सरकार। सरकार क्या होती है? सरकार वो संस्था है जो नागरिकों से नियमों का पालन करवाती है। किसी राज्य में रहने वाले लोगों के सामान्य उद्देश्य का केंद्र बिंदु भी सरकार होती है। सरकार के द्वारा जो नीतियाँ बनाई जाती हैं उनसे नागरिकों के विकास का और कल्याण का कार्य किया जाता है, उनकी रुचियों को बढ़ावा दिया जाता है।
और जो चौथा तत्व है वो है संप्रभुता, मतलब प्रभुसत्ता भी जिसे कहते हैं। प्रभुसत्ता वह ताकत है जिसके द्वारा राज्य उसके रहने वाले लोगों से राजनीतिक आज्ञा का पालन कराता है। राज्य अंदर से सर्वशक्तिमान और बाहरी नियंत्रण से मुक्त होता है। संप्रभुता के दो पहलू होते हैं, आंतरिक और बाहरी। जैसे कि आपसे अभी बताया कि जो राज्य है वो आंतरिक रूप से सीमाओं के अंदर स्वतंत्र होता है, उसके ऊपर अपना एकाधिकार होता है और वो किसी अन्य राज्य के साथ उसको नहीं बांटता। जबकि जो बाहरी बाहरी प्रभुसत्ता या संप्रभुता होती है, राज्य पूर्ण रूप से, जैसा भी आपसे बताया, स्वतंत्र होता है और कोई भी बाहरी सत्ता इसको प्रभावित नहीं करती। तो इस तरह से ये चार तत्व राज्य के होते हैं, भूभाग, सरकार, जनसंख्या और संप्रभुता। हमारा तीसरा लेसन अब हम शुरू करेंगे रिवाइज करना, जो समाज, राष्ट्र, राज्य और सरकार के बीच के अंतर के विषय में था। उसके अंतर्गत हमने समाज और सरकार और अन्य संघों के अर्थ को समझा था, राज्य और समाज के बीच के अंतर को जाना था, राज्य और सरकार के बीच के अंतर को समझा था और ये भी देखा था कि जो राज्य है और जो राष्ट्र है इनके बीच में क्या अंतर है। राज्य और समाज पे भी हमने चर्चा की थी। तो अब एक हम जल्दी से नज़र डालेंगे हमारे इस थर्ड लेसन पे, जिसमें हमने राज्य और समाज को समझा कि राज्य क्या है और समाज क्या है। जैसा कि अभी बताया कि राज्य एक राजनीतिक समाज होता है जहाँ पे राजनीतिक गतिविधियाँ होती हैं। इसके चार तत्व होते हैं, जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। समाज एक सामाजिक संगठन होता है जो सामाजिक संबंधों की प्रणाली पर कार्य करता है। इन दोनों के बीच में अंतर, जैसा कि इनकी परिभाषा से ही आप लोगों को पता चल रहा है कि जो वो राज्य है वो राजनीतिक संगठन होता है, कृत्रिम कृत्रिम और सृजित संगठन होता है। अस्तित्व समाज के लिए, मतलब जो राज्य है वो समाज को संगठित करने के लिए बनाए गए हैं। साथ ही जो राज्य है उसमें संप्रभुता का गुण पाया जाता है। इसका एक निश्चित क्षेत्र होता है और जो राज्य के कानून हैं वो बाध्यकारी होते हैं, मतलब हम उन्हें, उनको जो नागरिक हैं उनको मानना पड़ता है, नहीं मानने की कंडीशन में उनको दंड मिल सकता है। जबकि जो समाज है वो एक सामाजिक संगठन है। समाज राज्य से पहले आया, मतलब जैसे ही मनुष्य ने ग्रुप्स में रहना शुरू किया तो सबसे पहले समाज का निर्माण हुआ और उसको व्यवस्थित करने के लिए राज्य का निर्माण किया गया। जो समाज है वो एक प्राकृतिक संस्था है, इसका कोई क्षेत्र स्थायी नहीं होता।
आचरण के नियम होते हैं खाली, मतलब हम जिस समाज में रह रहे हैं वहाँ पे हमारा व्यवहार कैसा होगा, इसके कुछ नियम होते हैं जिनका सभी लोग फॉलो करते हैं। इसके लिए कोई कंपल्सन नहीं होता, मतलब इसमें कोई कानून नहीं होता। राज्य और अन्य संघ में, राज्य भी एक संघ है, मतलब एक एसोसिएशन है, और लेकिन ये अन्य संघों से अलग है, ये उनसे ऊपर है। अन्य संघ एक संगठित समूह होते हैं, कुछ सामान्य और विशिष्ट उद्देश्यों के लिए बनाए जाते हैं। अब जैसे क्रिकेट क्लब है, वो एक संघ, एक एसोसिएशन, एसोसिएशन है जो डेडिकेटली क्रिकेट के लिए काम करता है। इसी तरह अन्य संघ होते हैं जो एसोसिएशंस बनाई जाती हैं, वो किसी एक विचारधारा पे काम करती हैं, उनके प्रगति प्रचार प्रसार के लिए होती हैं, और ये संयुक्त प्रयास के द्वारा किया जाता है, मतलब वो एक ग्रुप बनाया जाता है जिसके द्वारा जिस पर्टिकुलर उद्देश्य को लेकर उनका निर्माण हुआ है उसके लिए वो लोग कार्यरत होते हैं। इन दोनों में फ़र्क क्या है राज्य और संघ में? राज्य की सदस्यता अनिवार्य होती है, कोई भी नागरिक किसी एक राज्य का ही सदस्य हो सकता है। राज्य का जो क्षेत्र है वो बदलता नहीं है। राज्य के उद्देश्य सामान्य होते हैं। इसका जो चरित्र है वो राष्ट्रीय होता है और इसमें संप्रभुता का गुण पाया जाता है, जैसा आपको पहले भी बताया, और ये विधि मतलब कानून के द्वारा संचालित होता है। जबकि जो अन्य संघ होते हैं इसकी जो सदस्यता है वो स्वैच्छिक होती है, मतलब मैं चाहूँ तो क्रिकेट एसोसिएशन का मेंबर बनूँ और मैं चाहूँ तो मैं नहीं बनूँ। दूसरा, इसमें संघों की जो सदस्यता है वो हम एक साथ कई ग्रुप्स या कई एसोसिएशंस को हम ज्वाइन कर सकते हैं। स्थायी क्षेत्र नहीं होता, इनका विशेष उद्देश्य होता है, जैसा हमने बात किया कि जो अन्य संघ बनाए जाते हैं वो किसी पर्टिकुलर मिशन को लेके चलते हैं। इनका चरित्र स्थानीय होता है, मतलब वो लोकल ग्रुप्स होते हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय भी हो सकता है, मतलब कुछ एसोसिएशंस होती हैं, जैसे एजुकेशनल फील्ड में आप देख सकते हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत सारी ऐसी एसोसिएशंस हैं जो काम कर रही हैं। राज्य के नियमों पर काम करता है, मतलब जो अन्य संघ होते हैं, जो एसोसिएशंस होते हैं, ये राज्य द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करते हैं। फिर हमने राज्य और सरकार के विषय में पढ़ा था कि राज्य और सरकार क्या होती है। राज्य के अपने कुछ अधिकार होते हैं, राज्य एक बड़ी इकाई है और इसके पास जो शक्तियां हैं वो वास्तविक और मौलिक हैं, जबकि जो सरकार है वो राज्य का एक तत्व है, मतलब जिससे मिलके राज्य का निर्माण होता है। जो सरकार है इसका जो कार्य है वो कानून बनाना है और लोगों से उनका पालन करवाना है। राज्य की इच्छा व्यक्त और कार्यान्वित करता है, मतलब जो राज्य है ये सरकार के द्वारा ही संचालित होता है, तो जो बेसिकली है वो राज्य को रिप्रेजेंट करती है। इन दोनों में फ़र्क क्या है, अंतर क्या है? शक्तियाँ वास्तविक और मौलिक हैं। राज्य का विरोध एक अपराध है, मतलब हम अपने राष्ट्र या राज्य के अगेंस्ट में कुछ भी कहेंगे वो एक अपराध माना जाएगा जिसके लिए हमें सज़ा मिल सकती है। और साथ ही जो राज्य है उसका जो क्षेत्र है वो एक निश्चित क्षेत्र होता है और इसमें जनसंख्या, सरकार और संप्रभुता का तत्व पाया जाता है। जबकि जो सरकार है इसकी अपनी कोई शक्ति नहीं होती है, ये राज्य का एक छोटा सा तत्व है, एक इकाई है, राज्य के विचार का रूप है। जैसा कि अभी आपको बताया कि राज्य सरकार के द्वारा कार्य करता है। सरकार अस्थायी है, ये बदलती रहती है, हम सभी जानते हैं। आलोचना विद्रोह नहीं, हम सरकार के कार्यों की आलोचना कर सकते हैं। अगर हमें कोई चीज़ पसंद नहीं आ रही है, कुछ चीज़ें हमें सरकार की सही नहीं लग रही, तो हम उसके बारे में बात कर सकते हैं। ये किसी भी तरह का अपराध नहीं है। क्षेत्र कभी स्थायी नहीं होता, सरकार कहीं पे भी किसी भी राज्य में परमानेंट नहीं होती। राज्य और राष्ट्र, राज्य निश्चित क्षेत्र में कानून से संगठित लोग हैं। जैसा कि आपको भी बताया कि एक क्षेत्र में एक जगह पे रह रहे लोग जो सेम कानून का पालन करते हैं, वो ग्रुप्स में रहते हैं, वो राज्य हैं और आंतरिक रूप से सर्वोच्च और बाह्य रूप से स्वतंत्र होते हैं। राष्ट्र लोगों का एक समूह है जो एक जैसा दुख और सुख साझा करके बनता है और ये मनोवैज्ञानिक रूप से, इमोशनली रूप से वो, साइकोलॉजिकली रूप से वो साथ रहते हैं। अब हम जानेंगे राज्य और राष्ट्र में क्या अंतर है। जो राज्य है वो एक राजनीतिक अवधारणा है, एक पॉलिटिकल फिनोमिना है, जबकि जो राष्ट्र है वो एक सांस्कृतिक और मनोवैज्ञानिक विचार है, सोच है। राज्य में कानूनों, कानून लोगों को एक साथ बांधते हैं, मतलब जैसा भी आपको बताया कि जो राज्य हैं उनके, उसमें बनाए गए कानून का सभी लोगों को पालन करना होता है, जबकि जो राष्ट्र है उसमें फीलिंग या इमोशन का फैक्टर होता है जो लोगों को आपस में बांधता है। राज्य के जो कानून हैं वो बाध्यकारी होते हैं, अगर हम उसको नहीं माने तो हमें दंड मिलता है, जबकि राष्ट्र में अनुनय का तत्व होता है, मतलब फीलिंग, इमोशन, रिक्वेस्ट, इन सारी चीज़ों को हम राष्ट्र में देख सकते हैं। राज्य के जो तत्व हैं वो निश्चित हैं, मतलब उन चार तत्वों से बन के जिनके बारे में अभी हमने बात की थी, उनसे मिलके ही राज्य का निर्माण होता है, जबकि जो राष्ट्र के तत्व हैं वो निश्चित नहीं होते।
अब हम बात करेंगे हमारे फोर्थ लेसन के इस मॉड्यूल की, जो था प्रमुख राजनैतिक सिद्धांत, मेजर पॉलिटिकल थ्योरी, जिसमें हमने तीन थ्योरीज पढ़ी थी। एक था, पहली थी हमारी उदारवाद, दूसरा मार्क्सवाद और तीसरा गांधीवाद। उदारवाद क्या है? सुधारों, स्वतंत्रता और लोकतंत्र का सिद्धांत है। बेसिकली ये एक अच्छे और सभी के लिए कार्य करने वाले विचार को प्राथमिकता देता है, जबकि जो मार्क्सवाद है वो मजदूर वर्ग का राजनैतिक दर्शन है। गांधीवाद अहिंसक राज्य के लिए है जो लोगों की सहमति और समाज में निकट एकता पर आधारित है। अब हम इसे थोड़ा सा और पॉइंट वाइज जानेंगे। उदारवाद एक राजनीतिक दर्शन है जो व्यक्ति की स्वायत्तता, संवैधानिक राज्य, उत्तरदायी सरकार, व्यक्ति के अधिकारों और स्वतंत्रता, स्वतंत्र प्रेस, कानून का शासन, निष्पक्ष न्यायपालिका, विकेंद्रीकरण की वकालत करता है। तो इन सारे पॉइंट्स को अगर आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो उदारवाद है वो एक सरल और सभी के लिए उपलब्ध कॉन्सेप्ट है। उदारवाद तीन क्षेत्रों में उदारवाद की बात करता है। सामाजिक क्षेत्र में सभी को समान अवसर मिले किसी बिना भेदभाव के, आर्थिक क्षेत्र में व्यक्तिगत स्वामित्व और अधिकतम लाभ मिले सभी को, और राजनीतिक क्षेत्र में वो लोकतांत्रिक राजनीति, उत्तरदायी और जिम्मेदार सरकार की आ, को प्रोत्साहित करता है। मार्क्सवाद क्या है? जैसा कि अभी आपको बताया कि ये मजदूर वर्ग का एक राजनीतिक दर्शन है जो समानता, सामाजिक न्याय, सभी प्रकार के शोषण की अनुपस्थिति, सभी के लिए रोजगार और एक साथ नियोजित अर्थव्यवस्था की वकालत करता है। मार्क्सवाद की कुछ मान्यताएं हैं जिन पे ये मार्क्सवाद आधारित है। उसमें सबसे पहला है कि संसार में अपने आप कुछ नहीं होता। वास्तविक जो विकास है वो हमारा भौतिक विकास है और जो ये जो भी क्रियाएं होती हैं या जो भौतिक विकास होता है इसके पीछे आर्थिक कारण होते हैं, क्योंकि ये मजदूर वर्ग का राजनीतिक सिद्धांत है। इसके अलावा मनुष्य का जन्म सामाजिक विकास के द्वारा हुआ है। समाज में कई वर्ग पाए जाते हैं जिसके अंतर्गत इन्होंने वर्ग संघर्ष के विषय में बात की थी जो हम सबने पढ़ा था। उसके अलावा क्रांति भी आई थी इसके अंदर, जिसमें हमने पढ़ा कि जो क्रांति है वो समाज के लिए आवश्यक है क्योंकि इससे समग्र और हितकर परिवर्तन होते हैं। उसके अलावा राज्य एक वर्ग समाज, मतलब एक ऐसे समाज की संरचना, एक ऐसे समाज की सोच प्रस्तुत की गई जो सर्वहारा वर्ग होगी, जहाँ पे पूंजीपति या जो मजदूर वर्ग हैं वो लोग नहीं होंगे, बल्कि एक ऐसा समाज होगा जहाँ पे दोनों का सामंजस्य पाया जाएगा।
मार्क्सवाद की प्रासंगिकता क्या है? जो मार्क्सवाद है ये इतना स्ट्रॉन्ग है अपने कॉन्सेप्ट्स में कि इसकी जो अपील है वो सीमाओं के पार है। जो लोग इसका विरोध करते हैं वो भी इस कॉन्सेप्ट के, इसके जो बातें हैं उसके कायल हैं। परिवर्तन केवल विरोधी वर्गों के संघर्ष के कारण नहीं हुआ है, बल्कि ये एक सामाजिक प्रक्रिया है जो आर्थिक कारणों से आगे बढ़ी। उसके बाद हमने गांधीवाद के बारे में पढ़ा था। गांधी जी की सोच विचार से हम सभी लोग आ, हम सभी लोग उसको जानते हैं, उससे प्रभावित भी हैं। गांधीवाद जो है वो अहिंसक राज्य के लिए है, जो लोगों की सहमति समाज में निकट एकता पर आधारित है। गांधीवाद में ही गांधी जी की जो सोच है उसमें हमने डिस्कस किया था कि जो वो एक पश्चिमी सभ्यता के आलोचक थे, क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि जो वहाँ की जो सभ्यता है वो अध्यात्मवाद को ख़त्म कर रही है और वो केंद्रीकृत राजनीति पर आधारित है, जबकि जो गांधीवादी सोच की जो राजनीति है वो विकेंद्रीकरण की बात करती है, मतलब फैली हुई जो शक्ति का विकेंद्रीकरण है उस बेसिस पे गांधीवाद सोच आगे बढ़ती है। तीसरा हमने जाना ट्रस्टीशिप, मतलब पूंजी और श्रम के बीच व्यक्तिगत सौहार्दपूर्ण संबंधों और समाज में जो भी पूंजीपति हैं, जो उद्योगपति हैं, जिनके पास पैसा है, वो सिर्फ उस धन के ट्रस्टी हैं। उनका काम होगा कि वो समाज के हित में और कार्यों को करें ताकि लोगों को रोजगार मिले। साधन और साध्य गांधीवाद का एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट था जिसे हमने जाना था। जैसा साध्य वैसा ही साधन होगा। यदि साधन हिंसा से दूषित है तो राज्य अपने आदर्श चरित्र को प्राप्त नहीं कर सकता। अहिंसा गांधीवादी विचारधारा की सब बेसिक एक फीचर है जो आपके उन, आपको उनको सारे कॉन्सेप्ट्स में जितनी भी बातें गांधीवादी विचारधारा के अंदर आती हैं उसमें जो प्रमुखता से मिलेगा वो अहिंसा मिलेगा। दूसरा है समाज और सर्वोदय। ये समानता पे आधारित समाज की बात करता है, जहाँ पर जाति, पंथ, वर्ग, लिंग या किसी भी तरह के क्षेत्र के आधार पर किसी भी तरह से किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, किसी को भी अस्वीकार नहीं किया जाएगा। तो इस तरह से जो गांधीवाद है वो समाज और सर्वोदय के बारे में बात करता है। ये गांधीवाद के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हम सभी को याद रखना है कि जो मनुष्य है, मनुष्य के रूप में हम सभी लोग समान हैं, हम लोगों में किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं है। और जो गांधीवाद है ये सभी के कल्याण के साथ साथ उनके नैतिक और आध्यात्मिक विकास की भी बात करता है।
तो इस तरह से अभी तक हमने हमारे चार लेसन्स जो हमारे फर्स्ट मॉड्यूल थे उसके बारे में जाना। अब हम बात करेंगे सेल्फ इवेल्युएशन की और यहाँ पे हम एक लेंगे छोटा सा ब्रेक, वापस आके हम इस पे जानेंगे कि हमें अपना खुद का मूल्यांकन कैसे करना है।
कोविड 19 यानी कोरोना वायरस, देश एवं संपूर्ण विश्व में व्याप्त विषाणुजन्य समस्या। लाखों लोग इस संक्रमण की चपेट में। इसका निदान है जागरूकता के साथ हम और आप स्वयं। कोरोना वायरस के इस संक्रमण से संपूर्ण भारतवर्ष भी एक विकट स्वास्थ्य की परिस्थितियों से जूझ रहा है। भारत सरकार द्वारा गाँवों से शहरों तक व्यापक जाँच, उपचार और विभिन्न नैदानिक व्यवस्थाएँ की गई हैं, लेकिन अभी हमें करना है इससे बचाव।
Welcome listeners, learners. हमारा ये uh, जो सेशन है एंड में अब हम ये बात करेंगे कि हमारे जो ये हमारे जो चार लेसन्स हैं या जो हमारी एस एल एम है, जो बुक है जिसको हम पढ़ते हैं, उसको हमें कैसे पढ़ना है। जैसा कि आप लोग अभी ये कोटेशन पढ़ सकते हैं, हम उस चीज़ में सुधार नहीं कर सकते जिसका हम आंकलन नहीं करते हैं। तो अपने आप को खुद कैसे हम ये चेक करेंगे या इवेलुएट करेंगे कि हमने जो पढ़ाई करी है वो कैसी है, तो इस पर जल्दी से हम नज़र डालेंगे। आप देखेंगे कि जो हमारी किताब है उसका जो फॉर्मेट है वो कुछ इस तरह से है। सबसे पहले मेन पॉइंट आता है, उसके अंदर पैराग्राफ है, उसके अंदर सब पॉइंट्स हैं। तो आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको पॉइंट्स को, जैसे ये लिबर्टी के बारे में बात कर रहे हैं, इसको अगर हम हिंदी में देखें तो ये हिंदी में भी सेम फॉर्मेट में है, मेन हेडिंग है, हेडिंग को एक्सप्लेन किया गया है, उसके अंदर उसको सब हेडिंग्स दी गई हैं। तो आपको हमारी जो किताब है उसकी हेडिंग पॉइंट्स भी देखने हैं कि कौन से पॉइंट की कौन सी हेडिंग है, उसकी डेफिनेशन पढ़नी है, सब पॉइंट्स पढ़ने हैं और हर पैराग्राफ के बाद कुछ एक्सरसाइजेस दी गई हैं, वो फिल इन द ब्लैंक्स हो सकते हैं, ट्रू एंड फॉल्स हो सकते हैं, टर्मिनल एक्सरसाइजेज हो सकती हैं, कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इसमें आपको कैसे जवाब देना है। तो अभी आपको जो हमने बताया, जब आप पैराग्राफ पढ़ते हैं तो उसमें जो सेक्शन लिखा है उसको ज़रूर रेफ़र कीजिए, उसको ज़रूर ध्यान रखिए और फिर आप इस रेफ़र टू सी सेक्शन के हिसाब से जाके उस सेक्शन में टर्मिनल एक्सरसाइजेज में जो आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं उसको हल कर सकते हैं। हमारा जो ये फर्स्ट मॉड्यूल है इंडिविजुअल एंड the state, ये 14 मार्क्स का है। तो आपको इन चारों लेसन्स की तैयारी इस तरह से करनी है कि आपका 14 नंबर का जो आ, सवाल है वो हल हो जाए।
14 मार्क्स का आप तैयारी करेंगे तो इसमें किस तरह के सवाल आ सकते हैं? राजनीति और राजनीति विज्ञान में क्या अंतर है? राजनीति विज्ञान की परिभाषा बताइए। तो इस तरह से अभी जो हमने डिस्कशन किया, उसमें आप इस तरह के सवालों की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पहला मॉड्यूल है, ये 14 मार्क्स का डिसाइड किया गया है। मतलब क्वेश्चन पेपर में 14 नंबर के सवाल इस पूरे मॉड्यूल से आ सकते हैं। उसके बाद इस तरह के सवाल हो सकते हैं कि राज्य और संघ के बीच के अंतर बताइए, राज्य और सरकार के बीच का अंतर बताइए। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको आपको देखना है। राष्ट्रीयता के कोई चार तत्व, जैसे हमने राष्ट्रीयता किन चीज़ों से मिलकर बनी है उसके बारे में बात की थी। गांधी जी के पा, ये पाश्चात्य संस्कृति के आलोचक थे, इस कथन में से आप क्या सहमत हैं? तो इसमें आपको जो किताब में लिखा है उसके साथ-साथ उसको पढ़ने के बाद आपकी सोच उसके प्रति क्या है उसके बारे में लिखना है। तो ये थोड़ा सा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी क्वेश्चन है जिसको आपको किताब के साथ-साथ अपनी समझ के हिसाब से भी इसका आंसर करना होगा। तो इस तरह से जो हमारा फर्स्ट मॉड्यूल है वो 14 मार्क्स का है, जिसकी तैयारी आपको उसी के हिसाब से करनी है। तो मेरा जो हमारा जो आज का सेशन है हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आशा है कि आपको ये revision सेशन हमारे चार लेसन्स का और उसके साथ ही ये कि आपको कैसे हमारी जो किताब है उसको पढ़ना है, उसके एक्सरसाइजेस को सॉल्व करना है और साथ में जो 14 मार्क्स का डेडिकेटेड ये मॉड्यूल है इसमें किस तरह के सवाल आ सकते हैं उनके विषय में हमने चर्चा करी। सुनने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट सेशन में हम एक नए टॉपिक के साथ आपसे दोबारा मिलेंगे।